आज किस वीडियों आपका स्वागत है जब भी हम Amazon की लिस्टिंग करते हैं तो हमें सारी फील्स बढ़नी होती है और खास करके ये इस्ट्राय वाली फील्स जो के कमपसरी होती है अगर हम इस्ट्राय वाली फील्स नहीं बढ़ेंगे भी होती थी लेकर कमपसरी नहीं होती थी क्या इसको कैसे भड़ेंगे आज आपको बताऊंगा सबसे पहला है आए टरम डायमेंशन में आपको क्या डालना है कि आपको जब प्रोड़क्ट है उसकी लेंथ विट्थ जो की चोड़ाई होती है पर height, उसकी उचाहे, कितनी है, ठीक है तो आप इसे चुनेंगे, सबसे पहले आप ओना चुनना है, यह मतलब लेंगे, width डालेंगे, height डालेंगे, वो किसमें डालेंगे, mm में चुनेंगे, cm में, m, inches में चुननआ है, तो तो में डालोगा inches पर आप क्या करेंगे? इंचेव लें आपने पृड़क का इंचेव य बड़े scale व अगेड़ा से पृड़क के जो inches cm है आपके यहां लेखेंगे जैसे प्रड़क की लेंद्थ है 28 inches ठीक है अब प्रड़क की चौड़ा ही चुनेंगे पहले उनिट चुनेंगे इंचस में सेंटीमीटर स्मस रसाप से और डालेंगे 12 इंच में है हाइट में भी सेम ऐसी होगा कितना है उससे अशाप से डालेंगे पॉइंट में जैसे कि 2.1 आएटम के dimensions में कै 대한 सौरी और आएटम पैकेज के खिने में यह देखिए अलग 10 एक उता है यह तो दिख आपके अंदर का इंदर का जो आईटम होगा उसके dimensions अब जो बहार का package होगा न मतलब आप जब पैक कर लेंगे उसकी जो length width height कितनी होगी वो पूछना हैंगे तो आप जब अपने product को जो भी है measure कर लेंगे नाप लेंगे और इस हिसाब साब डालेंगे centimeter inches में चुनके क्या आपका product क्या है package की ठीक है जब डाल लेंगे तो आपकी फिल्ड हो जाएगी तो आज किस वीडियो में देता है thank you